Hello friends, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। आज हम जिस project पे काम करेंगे वो होगा एक hot air gun, जो कि आप घर पे आसानी से और बहुत ही सस्ते प्राइस में बना सकते हैं। इसका जो टोटल खर्चा होगा वो लगभग साठ से सत्तर रुपये से ज़्यादा नहीं जाएगा। अगर अगर यही आप hot air gun अगर ऑनलाइन या ऑफलाइन परचेज करने जाते हो तो पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये के आसपास ये आती है और ये काफ़ी कॉस्टली भी होती है। अगर ख़राब हो जाती है तो उसको को आप ठीक भी नहीं कर पाओगे। हम जो बनाएंगे वो ईजिली आप रिपेयर भी कर सकते हो और वो कभी ख़राब भी नहीं हो, होगी। अगर बाई चांस हो भी जाती है तो आप इजीली उसको रिपेयर भी कर सकते हैं। तो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब जरूर कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर ले लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। चलिए शुरू कर। सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रहा हूँ एक पीवीसी पाइप, जो कि आपको इलेक्ट्रिकल हार्डवेयर शॉप के ऊपर ईजिली मिल जाएगी। हमको यहाँ पे सिर्फ 12 सेंटीमीटर या फिर आप उससे कम भी ले सकते हैं, जो कि आपको एक या दो रुपये में मिल जाएगी, क्योंकि ये तकरीबन पाँच रुपये पर फिट के हिसाब से मिलती है। तो हमें, मैं यहाँ पे 12 सेंटीमीटर ले रहा हूँ, आप कम में भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो मैं यहाँ पे हेक्सा ब्लेड की हेल्प से काट लेता हूँ। अगर आपके पास हेक्सा ब्लेड नहीं है तो आप कोई भी चाकू या चाकू को गैस के ऊपर गर्म करके भी काट सकते हैं। बस सिंपल सा है, वैसे ये एकदम गोलाई में कटना चाहिए और कैसे भी आप काट सकते हैं, आपके लिए ऑप्शन है। तो जैसे ही कटने के बाद इसको एक रेती के ऊपर ऐसे गोल कर लेंगे और जितने भी इसके एक्स्ट्रा पीसेस हैं वो यहाँ से रेती की हेल्प से निकाल देंगे और एकदम प्लेन सरफेस बना लेंगे इसका। ये देखिए, इसी तरीके से हमको करना है। आप इससे छोटा पीस भी ले सकते हैं। तो मैं एक पेंसिल से एक थोड़ा मार्क कर देता हूँ, क्योंकि यहाँ हमें एक होल करना है, जो कि होल के अंदर हम एक स्विच लगाएंगे, वो आगे मैं आपको वीडियो के अंदर दिखाऊंगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ड्रिल मशीन की हेल्प से होल करूँगा। अगर आपके पास ड्रिल मशीन नहीं है तो आप कोई भी नुकीली चीज़ को गर्म करके गैस के ऊपर उससे भी होल कर सकते हैं। ये देखिए, इसी तरीके से एक होल। और उसके बाद मैं यहाँ पे ले रहा हूँ एक छोटा सा टुकड़ा और, जिससे हमें एक साइड से पाइप को कवर करना है। तो इसलिए मैं इसको बीच से सेंटर से काट के और गैस के ऊपर गर्म करके इसके एक पीवीसी सीट बना लूँगा। तो मैं बनाने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ आगे। ये देखिए, इसी तरीके से अब एक सीट के ऊपर एक पाइप जो हमने काटी थी उसकी साइज़ का एक टुकड़ा और लेंगे। जो टुकड़ा हमने काटा है उसके ऊपर एक 12 वोल्ट फीमेल पोर्ट का एक नट यहाँ पे है, तो उसके सेंटर का साइज़ में लेके और हमारी जो सीट का जो छोटा टुकड़ा है उसके अंदर एक होल करेंगे, जो कि हमारा यहाँ पे 12 वोल्ट का जो फीमेल कनेक्टर है उसको इस सीट के ऊपर हमें लगाना है। तो मैं यहाँ पे ड्रिल मशीन की हेल्प से है होल कर रहा हूँ।
यहाँ पे ये फीमेल पोर्ट ले रहा हूँ मैं 12 वोल्ट का। ये फिक्स नहीं है दोस्तों कि आप 12 वोल्ट का ही यूज़ करें, आप इसकी जगह 5 वोल्ट, 3 वोल्ट, 10 वोल्ट, 12 वोल्ट, 6 वोल्ट, 9 वोल्ट कोई भी ले सकते हैं। सिर्फ ये 12 वोल्ट फीमेल कनेक्टर बोल के ही ये आपको शॉप पे मिलता है। तो यहाँ पे मैं ले रहा हूँ जो हमारी गाड़ियों के अंदर जो स्मोकिंग हीटर आता है वो यहाँ पे मैं ले रहा हूँ। ये लगभग आपको 50 से 60 रुपए के आसपास लोकल मार्केट ऑटोमोबाइल शॉप के ऊपर ईजिली मिल जाएगा। आपको ज़्यादा महंगा वाला नहीं लेना है, आपको सस्ता वाला लेना है, क्योंकि हमें सिर्फ एक एलिमेंट ही काम में लेना है। तो मेरे को ये 50 रुपये में मिला है। तो हमारा जो पूरा जो hot air gun है दोस्तों वो लगभग 50 से सा-, 60 से 70 रुपये में कंप्लीट बन के तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए, इसी तरीके से जैसे आप इसको पुश करते हो गाड़ी को, गाड़ी के अंदर जो 12 वोल्ट का फीमेल उसमें कनेक्टर सॉकेट दिया होता है, उसमें जैसे ही पुश करते हो तो ये हीट होना स्टार्ट हो जाता है। मैं आगे आपको बैटरी से कनेक्ट करके दिखाऊंगा। तो इसका जितना भी पार्ट है वो सारा निकाल लेना है, इसके नट बोल्ट हैं वो सारे खोल लेने हैं। सिर्फ हमें यह एलिमेंट चाहिए होगा, जिसमें जो भी स्प्रिंग वगैरह है वो सारी मैं यहाँ पे निकाल देता हूँ। हमें सिर्फ एलिमेंट और इसकी बॉडी चाहिए होगी। ये देखिए, यही एलिमेंट हमें चाहिए होगा जिससे हमारा hot air gun बनेगा और उसी से ही ये काम करेगा। तो ये देखिए, तो मैं एक वायर का टुकड़ा लिया, उसको छील लिया आगे से, और छीलने के बाद एक मैं पेंसिल की हेल्प से या कोई भी आप गोल चीज़ के ऊपर इसको रख के और इसको लपेट दें, क्योंकि हमें एक गोलाई के अंदर रखना है। जो कि दोस्तों एलिमेंट का जो बाहर की बॉडी है वो नेगेटिव सिरा है और जो इसमें नट लगा हुआ है, बोल्ट लगा हुआ है, वो पॉजिटिव सिरा है, या आप उसको उल्टा भी मान सकते हो। तो इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव नहीं होता। तो इसके अंदर डाल के आपको जो भी एलिमेंट जो मिट्टी का आता है इसके अंदर, वो पीस इसके ऊपर रख देना है। बस आपको ध्यान ये रखना है कि जो हमने इसके अंदर जो नट लगाया है उसको ये टच नहीं होना चाहिए, और जो बोल्ट था उसके ऊपर वापस टाइट कर देंगे और दूसरा वायर भी इसी, इसी नट के ऊपर लगा देंगे, तो हमारे जो कनेक्शन है वो कंप्लीट हो जाएंगे। मैं पूरा कंप्लीट करके मैं आपको दिखा देता हूँ आगे। ये देखिए, तो मैंने एक सिरा इसके एलिमेंट के ऊपर लगा दिया और दूसरा इसकी सरफेस के ऊपर। तो हमारे जो कनेक्शन है एलिमेंट के वो कंप्लीट हो चुके हैं दोस्तों। तो यहाँ पे अब जो हमारा स्मोकिंग टूल है उसको जो बॉडी है आगे की वो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ। ये देखिए इसी तरीके, ताकि जो हमारी पीवीसी पाइप है वो हीट हो तो जले नहीं। तो मैं यहाँ पे फेविक्विक सॉरी इंस्टेंट ग्लू का यूज़ कर रहा हूँ, आप चाहें तो किसी भी चीज़ का यूज़ कर सकते हैं। बस तो आपको बस हल्का सा चिपकाना है इसके ऊपर ताकि ये होल्ड में रहे। ये देखिए इसी तरीके से आपको चिपकाना है ये।
अब heating एलिमेंट को आपको इसके अंदर फिक्स कर देना है। ये देखिए, ये कंप्लीट हो चुका है दोस्तों। मैं यहाँ पे पुश बटन ले रहा हूँ, आप यहाँ ऑन ऑफ स्विच भी ले सकते हैं, लेकिन पुश बटन ज़्यादा यहाँ पे कारगर है, तो यहाँ पे पुश बटन ही यूज़ करें। आप चाहें तो दूसरा कोई स्विच यूज़ कर सकते हैं। तो मैं एक वायर जो हमने एलिमेंट तक गए हैं उसमें से कोई भी एक वायर ले लीजिए और उसमें बीच में से काट के और दोनों सिरे स्विच के ऊपर कनेक्ट कर दीजिए। तो जो हमारा स्विच का जो कनेक्शन है वो भी कंप्लीट हो जाएगा। ये देखिए, अब मैं यहाँ पे glue gun की हेल्प से इसको चिपका देता हूँ, क्योंकि इसके अंदर आप इसका जो साथ में प्लास्टिक का कवर आता है वो तो लगा नहीं सकते। तो मैं जो जो भी एक्स्ट्रा वायर है वो काट देता हूँ इनको छील के, और जो हमारा 12 वोल्ट फीमेल कनेक्टर है उससे मैं यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ। तो ये देखिए, कोई भी दो सिरे आप इसमें से आप कनेक्ट कर सकते हैं, एक सेंटर वाला और बाहर का कोई भी दो एक ले सकते हैं आप, वो चाहें तो दोनों एक साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो इसको मैं इंस्टेंट ग्लू की हेल्प से यहाँ पे चिपका देता हूँ। बहुत ही इजी है और बहुत ही सस्ता है दोस्तों। आपको कोई भी बॉक्स वगैरह कुछ भी बनाने की ज़रूरत नहीं, इतने सारे एलिमेंट, बिजली का वेस्टेज ऐसा कुछ नहीं है। डायरेक्ट 12 वोल्ट से चलेगा ये और आपको ज़्यादा पावर भी कंज्यूम नहीं होगी। तो मैं यहाँ पे एक मेल कनेक्टर लेके और जो मैंने बैटरी बनाई थी, अगर आपने नहीं देखी है तो इसका लिंक मैं आई बटन में आपको दे दूँगा। इसमें चार्जर और बैटरी दोनों इंक्लूडेड हैं, तो आप जाके देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे हमारी जो hot gun है उसके यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ और आपको ऑन करके दिखाता हूँ कि कैसे ये वर्क करती है। ये देखिए, जैसे ही आप इसको पुश करते हैं तो कुछ सेकंड के बाद ही ये बिल्कुल रेड हो जाएगा दोस्तों, एकदम से हीट हो जाता है पूरा ये। ये देखिए, बिल्कुल रेड हो चुका, क्योंकि जो एलिमेंट है वो काफ़ी हद तक हीट हो जाता है। ये देखिए, आई होप आपको दिखाई दे रहा होगा। ये देखिए, अब मैं अब आपको soldering को पिघला के दिखा देता हूँ। देखिए, जैसे मैं इसको नज़दीक लेके जाता हूँ, ये बिल्कुल ही जल्दी जल्दी बहुत ही फास्टली इसको soldering वायर को पिघला दे रहा है।
ये देखिए, अब मैं आपको कोई भी एक आईसी हटा के दिखा देता हूँ, क्योंकि इसका जो अधिकतर यूज़ है वो इसी पर्पज़ से किया जाता है। तो मैंने इसके ऊपर soldring पेस्ट लगा लिया है पहले से ही। तो इसको हीट होने के बाद इसके ऊपर रखेंगे, तो जैसे ही रखेंगे तो जो हमारा पेस्ट हमने लगाया है वो इसकी जो जॉइंट्स हैं soldering iron के वहाँ तक पहुँच जाएंगे और धीरे धीरे ये गर्म होके और पूरा soldring ईजिली हट जाएगा। तो ये देखिए हमारी जो आईसी है वो बाहर निकल चुकी है दोस्तों, बहुत ही ईजिली। और भी मैं दूसरा कंपोनेंट आपको हटा के दिखा देता हूँ। ये देखिए बहुत ही ईजी है दोस्तों और बहुत ही सस्ता और अच्छा जुगाड़ है। आपको कोई भी एलिमेंट खरीदने की ज़रूरत नहीं, कोई पंखा मोटर वगैरह कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही इजी और बहुत ही अच्छा, और ऐसा भी नहीं कि जल्दी ख़राब हो जाएगा, काफ़ी दिन तक चलने वाला अच्छा जुगाड़ है। आई होप दोस्तों वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अगले कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। ऑल द बेस्ट, बहुत बहुत धन्यवाद आपका वीडियो देखने के लिए।